आज बनाएंगे लौकी से नाश्ता। जिन्हें लौकी पसंद नहीं है वो भी इन्हें बहुत पसंद से खाएंगे। टेस्ट में इतना ज़बरदस्त होगा कि अगर आप एक बार बना लेंगे तो हर बार लौकी से इस नाश्ते को ज़रूर बनाना पसंद करेंगे। और इसे हम बनाएंगे बिना दही, बिना इनो, बिना बेकिंग सोडा। तो चलिए आज की recipe शुरू करते हैं। तो वीडियो शुरू करने से पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर वीडियो पसंद आएगी तो वीडियो को लाइक कीजिएगा और कमेंट कीजिएगा। अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। इस नाश्ते को बनाने के लिए सबसे पहले एक छोटी साइज़ की लौकी ले ले, जिसमें ज़्यादा बीज बड़े बड़े ना हो, उस तरीके के लौकी के हम आज नाश्ते बनाएंगे। सबसे पहले लौकी को छील के साफ़ कर ले और लौकी को हम मोटे वाले ग्रेटर से अच्छे तरीके से ग्रेट कर लेंगे। देखिए यहाँ लौकी जो है मैं अच्छे तरीके से ग्रेट कर ली हूँ। याद रहे कि लौकी को आपको मोटे वाले ग्रेटर से ही ग्रेट करना है, आप लौकी को माहिन वाले ग्रेटर से कद्दूकस ना करें। अब देखिए अगर लौकी में बहुत ज़्यादा बीज है तो बीज वाले पार्ट को आप स्किप कर दें, यानी कि उसे हमें कद्दूकस नहीं करना है। लौकी अच्छे तरीके से कद्दूकस करने के बाद अब नाश्ते को टेस्टी बनाने के लिए मैं यहाँ डाल रही हूँ प्याज। अगर आप प्याज नहीं खाना पसंद करते हैं तो प्याज को आप स्किप कर दें। एक मीडियम साइज़ के प्याज को इस तरीके से रफली चॉप करके मैं यहाँ डाली हूँ। नमक डाल देंगे आधा छोटा चम्मच, यानी कि स्वाद के अनुसार, और दोनों चीज़ों को हम अच्छे तरीके से मिक्स कर देंगे। अब रही बात कि लौकी में बहुत ज़्यादा पानी होता है और प्याज में भी बहुत ज़्यादा पानी होता है। इसे मिक्स करने के बाद हम पाँच मिनट के लिए इसे छोड़ देंगे ताकि इसका जो भी एक्स्ट्रा पानी हो वो निकल जाए। अब देखिए पाँच मिनट हो चुका है। पाँच मिनट के बाद हाथों में इस तरीके से लौकी को उठाएं, यानी कि लौकी और प्याज को, और हाथों से इसको अच्छे तरीके से निचोड़ते हुए यानी कि दबाते हुए इसके अंदर जितना भी पानी होगा हम सारे पानी को निकाल लेंगे। अगर आपके पास किचन में सूती कपड़ा पड़ा हुआ है तो सूती कपड़े में आप इसे डाल के इसके पानी को अच्छे तरीके से निचोड़ लें। अब इस पानी को हम बिल्कुल भी फेंकेंगे नहीं, इसे आप साइड में रख दें। अब देखिए अब मैं यहाँ ले रही हूँ एक कप चावल। ये भिगोया हुआ चावल है। चावल को सबसे पहले एक से दो पानी धो लें। मैं यहाँ एक कप चावल का इस्तेमाल कर रही हूँ। ये छोटे दाने वाले चावल है और इसे दो घंटे के लिए मैं फूलने के लिए छोड़ दी थी। आप चाहें तो इसे ओवरनाइट के लिए पानी में भिगो के छोड़ दें। अब इसे पीसने के लिए इसे मिक्सर के जार में डाल देंगे और चावल को पीसने के लिए पानी की ज़रूरत होती है, तो हम यहाँ लौकी के पानी को डाल के चावल को अच्छे तरीके से पीस लेंगे। देखिए उतना ही कम पानी में चावल कितने अच्छे तरीके से पिस चुका है, यानी कि जो हमारा बैटर बना है एकदम स्मूथ सा बैटर बन के रेडी हुआ है। बचे हुए लौकी के पानी से ही मैं इस चावल को पीस के रेडी की हूँ। अब बैटर को रख देंगे हम साइड में। दूसरा मिक्सिंग बाउल ले लेंगे और इसमें सबसे पहले हम डाल देंगे लौकी को। लौकी को डालने के बाद बच्चों के लिए अगर आप टेस्टी ये नाश्ता बनाना पसंद करते हैं तो इसमें डालिए उबला हुआ आलू। मैं यहाँ चार उबला हुआ आलू डाल रही हूँ क्योंकि छोटे साइज़ के आलू हैं। अगर आप बड़े साइज़ का आलू इस्तेमाल कर रहे हैं तो दो आलू इस्तेमाल करें। आलू को माहीन वाले ग्रेटर से हम कद्दूकस कर लेंगे। आलू को कद्दूकस करने के बाद तीखे के लिए हरी मिर्च डाल देंगे, बारीक कट करके एक चम्मच डाल देंगे चिली फ्लेक्स यानी कि कुटी हुई लाल मिर्च।
आधा छोटा चम्मच डाल देंगे भुना हुआ जीरा पाउडर और बस इसके अलावा हमें यहाँ कोई भी मसाला इस्तेमाल नहीं करना है। डाल देंगे अपना चावल का बैटर और इसमें डाल देंगे खूब सारा कटा हुआ हरा धनिया और टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक डाल देंगे। नमक आप थोड़ा हिसाब से यहाँ डालिएगा क्योंकि हम लौकी में पहले ही नमक डाल चुके हैं, बस हमें बैटर के लिए नमक डालना है। सभी चीज़ों को डालने के बाद इसको हम अच्छे तरीके से मिक्स करेंगे। अगर मिक्स करते समय आपको बैटर बहुत ज़्यादा गाढ़ा लगे, क्योंकि हम इसमें आलू को कद्दूकस करके डाले हैं तो बैटर बहुत ज़्यादा गाढ़ा लगेगा, तो आप इसमें एक से दो चम्मच पानी डाल दें और इस तरीके का आपको बैटर बना करके रेडी करना है। यानी कि बैटर ना ज़्यादा पतला होना चाहिए और ना ही ज़्यादा गाढ़ा बनाइएगा। देखिए कुछ इस तरीके से आपका बैटर जो है बन के रेडी होना चाहिए। बैटर हमारा बन चुका है। अब चलिए नाश्ता बना के तैयार करते हैं। इस नाश्ते को आज मैं बना रही हूँ कढ़ाई में। अगर आपके पास छोटा सा कोई पैन हो तो पैन में भी नाश्ते को बना सकते हैं, बड़े पैन में भी आप इस नाश्ते को बना सकते हैं। सबसे पहले कढ़ाई या पैन जिसमें आप नाश्ता बना रहे हैं, एक चम्मच तेल डाल दें, तेल को फैला देंगे। गैस का फ्लेम आपको एकदम लो रखना है। एक करछी बैटर डाल देंगे और बैटर को अच्छे तरीके से राउंड शेप में फैला देंगे। करछी की मदद से इसको हम प्रॉपर सा एक शेप दे देंगे और बस इसे गैस का फ्लेम लो करते हुए हम एक मिनट पर, मतलब एक साइड से हम इसे पकाएंगे करीबन दो से तीन मिनट के लिए। गैस का फ्लेम आप एकदम लो रखिएगा क्योंकि हम इसमें लौकी डाले हुए हैं, तो गैस का फ्लेम लो रखते हुए लौकी को हम अच्छे तरीके से पकाएंगे। अगर आपको लगे कि नीचे के साइड ये अच्छे तरीके से पक चुका है तो उसे पलटने से पहले ऊपर में डाल देंगे हम थोड़ा सा सफ़ेद तिल। जब आप एक साइड में सफ़ेद तिल डालते हैं यानी कि ऊपर के साइड में, तो सफ़ेद तिल अच्छे तरीके से हमारे नाश्ते के साथ चिपक जाता है। जैसे ही नाश्ता एक साइड अच्छे तरीके से पक जाएगा हम इसे दूसरे साइड पलट देंगे। बस नाश्ते को बनाते समय ध्यान रखिएगा कि गैस का फ्लेम एकदम लो हो, लो फ्लेम पे ही आप इस नाश्ते को उलट पुलट करते हुए अच्छे तरीके से क्रिस्पी होने तक आप सेक लें। अगर आप इस नाश्ते को थोड़ा सा फ्लफी बनाना चाहते हैं, ज़्यादा सॉफ्ट बनाना चाहते हैं, तो इस बैटर में एक चौथाई चम्मच बेकिंग सोडा, इनो या फिर बेकिंग पाउडर डाल के इस नाश्ते को आप बना सकते हैं। लेकिन आप इन तीनों में से कोई भी चीज़ इस्तेमाल कर रहे हैं तो नाश्ता बहुत ज़्यादा सॉफ्ट बनता है और बहुत इसका रिस्क भी होता है क्योंकि इसे पलटते समय बहुत जल्दी ये टूट भी जाता है। और देखिए बिना बेकिंग सोडा, बिना इनो और बिना बेकिंग पाउडर के ही ये नाश्ता बहुत ज़्यादा सॉफ्ट बनेगा क्योंकि लौकी में बहुत ज़्यादा पानी होता है। जैसे जैसे हम उसे पकाते जाते हैं नाश्ता हमारा सॉफ्ट बनते जाता है। और देखिए इसी तरीके से मैं सारे नाश्ते को बना करके यहाँ रेडी कर ली हूँ। इस नाश्ते को सुबह में बना सकते हैं, छोटी मोटी भूख लगे तो बना सकते हैं, बच्चों को टिफ़िन दे सकते हैं। कोई बता नहीं सकता है कि आप इसे लौकी से बनाए हैं। बहुत ज़्यादा टेस्टी और बहुत ही मज़ेदार लगता है, तो ज़रूर ट्राई कीजिएगा, आपको बहुत पसंद आएगा। आप इसे किसी भी चटनी के साथ सर्व करें, सभी को बहुत पसंद आएगा। तो अगर recipe पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, कमेंट कीजिएगा। अगर चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा।